नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. किसी ने बहुत सुंदर कहा है, यदि आपने अपने जीवन में अपनी गलतियों से कुछ भी सीखा है तो आप सबसे सफल व्यक्ति हैं। यानी हम अपने जीवन में जो गलतियां करते हैं उनसे सीख लेते चले जाएं और आगे बढ़ते चले जाएं, कोशिश करते रहें कि वो गलती दोबारा ना हो, तो आप देखेंगे आप बहुत कुछ सीखते चले जाएंगे और ये सीख आपको सफलता दिलाएगी, एक दिन सफल व्यक्ति बनाएगी और सफलता प्राप्ति में आपके साथ हमेशा खड़े रहेंगे आपके तारे। आइए जानते हैं आज क्या है आपके तारे का संदेश, आपके नाम बताएंगे आपकी राशि के अनुसार। साथ ही आज के उपाय में होगा आपके लिए एक बहुत ही खास उपाय। तो जल्दी से शुरू करते हैं आपके तारे। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 24 अप्रैल 2023 दिन सोमवार, वैशाख मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, चतुर्थी तिथि रहेगी सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट तक, फिर पंचमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मृगशिरा नक्षत्र है, चंद्रमा वृष राशि में रहेंगे दोपहर एक बजकर तेरह मिनट तक, फिर मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। भगवान सूर्य मेष राशि में विराजमान है। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर तिरपन मिनट से दोपहर बारह बजकर छियालीस मिनट तक। जो भी जरूरी काम करना है अभिजीत मुहूर्त में करिएगा तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा सुबह सात बजकर पच्चीस मिनट से सुबह नौ बजकर तीन मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम ना करें। दिशा शूल है पूर्व दिशा, तो पूर्व दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। आज हम आपको बताएंगे कि शनि ग्रह का हमारे जीवन में क्या प्रभाव होता है। शनि के प्रभाव को समझते हैं। देखिए, जिन लोगों की कुंडली में शनि ग्रह लग्न में बैठा हो, लग्न में बैठे होने का मतलब पर्सनालिटी के ऊपर हावी है शनि।
तो ज्योतिष की दृष्टि से ये अच्छा नहीं माना जाता है। ज्योतिष के हिसाब से यदि शनि लग्न में बैठा हो तो क्योंकि शनि सब कुछ शैन शैन धीरे धीरे करता है, तो ऐसे जातकों को आलसी बना देता है। आलस इनके अंदर बहुत आ जाता है। और ये जातक अगर ऐसे लोग अगर इंटेलिजेंट हुए भी तो ये अपने गुणों का सही तरीके से फायदा नहीं उठा पाते हैं आलस्य की वजह से, और मन इनका बिल्कुल जो है ऐसे उदासीन सा रहता है शनि के प्रभाव की वजह से। ऐसे लोग अकेला रहना पसंद करते हैं। तो यदि कुंडली में शनि लग्न में बैठा हो तो ये इस तरह की स्थिति बनती है। यदि कुंडली में किसी भी व्यक्ति की कुंडली में शनि शुभ ग्रहों के साथ हो तो फिर सकारात्मक फल मिलने शुरू हो जाते हैं। अगर कुंडली में शनिदेव तुला राशि में बैठे हों तो क्या-क्या फायदा होता है? तो देखिए, तुला राशि हमने आपको बताया कि शनिदेव की उच्च राशि मानी जाती है। तुला राशि में शनि बहुत मजबूत स्थिति में होते हैं। तो आप अपनी कुंडली खोल करके देख लीजिए, अगर उसमें शनिदेव सात नंबर की राशि में बैठे हुए हैं तो ऐसे जातकों को बहुत लाभ मिलेगा। शनि का प्रभाव पॉजिटिव रहेगा और ऐसे लोग बड़े ही कर्मठ होंगे, कर्मशील होंगे, वर्कहोलिक होंगे। शनिदेव की कृपा से ऐसे लोग अपने कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त करते हैं। तो शनि अगर मजबूत है, तुला राशि में बैठा हुआ है, शुभ ग्रहों के साथ है, तो बहुत अच्छे रिजल्ट प्रदान करता है। अब शनि के बारे में और भी कुछ जरूरी बातें आपको बताएंगे, लेकिन पहले मेष, वृष, मिथुन और कर्क राशि के बारे में जानते हैं। मेष राशि, मेष राशि वालों को भाग्य का सपोर्ट मिलेगा, करियर में तरक्की होगी। घर में प्रतिदिन धूप जलाएं तो नेगेटिव ऊर्जा दूर होगी। शुभ रंग सफेद। उपाय, ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करें। वृष राशि, अचानक धन लाभ होगा, अनजान लोगों से मुलाकात होगी, कुछ नया सीखने की योजना बनेगी, विदेश से आपको शुभ समाचार मिलेगा। शुभ रंग सुनहरा। उपाय, लक्ष्मी जी की आरती करें।
मिथुन राशि, परिवार में सुख शांति बढ़ेगी। मन में जो भी भय है वो दूर होंगे। जीवन साथी की सलाह से काम करने पर लाभ होगा। लंबी दूरी की यात्रा ना करें। शुभ रंग हरा। उपाय, गणेश जी का पूजन करें। कर्क राशि, मन की बेचैनी दूर होगी। रुके हुए काम बनेंगे। धन लाभ के रास्ते खुलेंगे। किसी को पैसा उधार ना दें। शुभ रंग सफेद। उपाय, भगवान शिव को जल अर्पित करें। अब आपको ये बताते हैं कि कुंडली में यदि शनि अपनी सबसे कमजोर राशि में, अपनी नीच राशि में बैठा हो तो क्या होता है। तो देखिए, मेष राशि शनि की सबसे नीच राशि मानी जाती है। तो शनिदेव यदि मेष राशि में बैठे हों तो वो सबसे कमजोर माने जाते हैं। जिन लोगों की कुंडली में शनि मेष राशि में बैठे होते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि शनि पीड़ित हैं या कमजोर स्थिति में हैं। तो ऐसे लोगों को जीवन में बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। शनिदेव जो है पीड़ित होते हैं मंगल ग्रह की वजह से। मंगल ग्रह के साथ अगर शनि बैठे हैं तो ऐसे जातकों को कई सारी चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, दुर्घटनाएं होती हैं, कोर्ट संबंधी केस का सामना करना पड़ता है और कई बार तो जेल जाने तक की नौबत आ जाती है। शनि के बारे में कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी आपको देंगे और उपाय भी बताएंगे जिससे शनिदेव आपको परेशान ना करें, क्योंकि मेष जो कि मंगल की राशि है वहां बैठते ही शनिदेव कमजोर हो जाते हैं। तो जिन लोगों की कुंडली में शनिदेव कमजोर स्थिति में हो या मंगल के साथ बैठे हों, पीड़ित हों, ऐसे लोग क्या उपाय करें ये भी आपको बताएंगे। पहले जान लेते हैं सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशि का राशिफल। सिंह राशि, आपके सरकार से संबंधित काम आज बनेंगे। जल्दबाजी में कोई भी फैसला ना करें। अपनी वाणी का प्रयोग सोच समझ कर करें। किसी को पैसा उधार ना दें। शुभ रंग लाल। उपाय, भगवान शिव की आरती करें।
कन्या राशि, प्रॉपर्टी में निवेश से लाभ होगा। व्यापार से जुड़े फैसले सोच समझकर करना होगा। गुस्से में कोई भी बात किसी से ना कहें। अपने खान पान का ख्याल रखें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, भगवान गणेश की आरती करें। तुला राशि, सुख सुविधाओं पर खर्च बढ़ेगा। आपकी कार्य क्षमता और बढ़ेगी। करियर में उन्नति के लिए प्रयास तेज कर दें। सकारात्मक सोच आपको लाभ दिलाएगी। शुभ रंग बादामी। उपाय, भगवान शिव का जल से अभिषेक करें। वृश्चिक राशि, मन की परेशानी दूर होगी। धन प्राप्ति के लिए किए गए प्रयास सफल होंगे। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। शुभ रंग गोल्डन। उपाय, किसी गरीब को दूध का दान करें। आइए अब आपको बताते हैं कि यदि शनि और सूर्य का कुंडली में संबंध बन रहा हो तो क्या होता है। देखिए, ज्योतिष की दृष्टि से सूर्य और शनि की युति को शुभ नहीं माना जाता है। शनिदेव को सूर्य का पुत्र माना जाता है, इसलिए पिता पुत्र तो हैं लेकिन पिता और पुत्र में बनती नहीं है, दोनों में शत्रुता का भाव होता है। शनिदेव न्याय के देवता हैं। शनिदेव मनुष्य को उनके कर्मों के अनुसार फल प्रदान करते हैं। जिन लोगों की कुंडली में सूर्य और शनि एक साथ बैठे होते हैं, ऐसे लोगों को जीवन में कई सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि शनि और सूर्य की आपस में बनती नहीं है, शत्रुता का भाव होता है। अब आपको आगे बताएंगे कि अगर ऐसी स्थिति आपकी कुंडली में बन रही हो तो क्या उपाय करें। पहले जान लेते हैं एक और सवाल के बारे में। एक सवाल आया है हमारे पास रवि गुप्ता का, आइए इनका सवाल ले लेते हैं। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। रवि गुप्ता का सवाल ले रहे हैं। रवि गुप्ता जी ध्यान से सुनिएगा। रवि गुप्ता जी की डेट ऑफ बर्थ है 17 सितंबर उन्नीस सौ तिरासी ग्यारह बज ग्यारह बजे दिन का मुंबई का जन्म है। रवि गुप्ता जी का सवाल ये है कि ये बिजनेस कर रहे हैं लेकिन इसमें इनको लगातार नुकसान हो रहा है, क्या करें, कुछ समझ नहीं आ रहा है, क्या बिजनेस बंद कर दें? रवि जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। अभी आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। आपकी वृश्चिक लग्न की कुंडली है और मकर राशि है। आपका जन्म उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के तृतीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी बृहस्पति की महादशा चल रही है और ये जनवरी 2021 से शुरू हुई है और जनवरी 2037 तक चलेगी। और बृहस्पति की महादशा में शनि की अंतर्दशा चल रही है जो मार्च 2023 से सितंबर 2025 तक चलेगी। आइए आपकी कुंडली पहले आपको दिखाते हैं। कुंडली में जहां ये आठ नंबर लिखा हुआ है ये है वृश्चिक लग्न, और वृश्चिक लग्न का स्वामी मंगल ये जाके बैठ गया है यहाँ भाग्य स्थान में। मंगल बैठा है 28 डिग्री का और साथ ही शुक्र बैठा है उनतीस डिग्री का। मंगल कमजोर स्थिति में है। मंगल मकर में उच्च का माने जाते हैं और कर्क में सबसे कमजोर नीच के माने जाते हैं, तो कर्क में बैठे हुए हैं। और जो दसवें घर का स्वामी है सूर्य, जो प्रोफेशन का स्थान है, वो जाके बैठा है ग्यारहवें घर लाभ स्थान में जीरो डिग्री का। और जो ग्यारहवें घर का स्वामी बुध है वो दसवें घर में जाके बैठ गया है सत्ताईस डिग्री का। वक्री भी है, अस्त भी है, राशि एक्सचेंज हो रहा है, ग्रह एक दूसरे की राशि में बैठे हुए हैं। आपकी कुंडली के हिसाब से अभी धैर्य रखिए। जैसे ही आपकी ये बृहस्पति की महादशा में शनि की अंतर्दशा समाप्त होगी सितंबर 2025 में, उसके बाद से आपका बिजनेस बहुत अच्छा ग्रो करेगा, लाभ देगा। अभी बिजनेस बंद ना करें, करते रहें। जो उपाय बता रहे हैं ये उपाय करना शुरू करिए तो आपके जो नुकसान हैं वो धीरे-धीरे कम होने लगेंगे, व्यापार चल पड़ेगा। उपाय नोट करिए। पहला उपाय, प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान जी की आरती करें और हाथ जोड़कर निवेदन करें कि हनुमान जी पार लगाइए, जो हमारे बिजनेस में नुकसान हो रहा है उसे दूर करिए। ये हनुमान जी से प्रार्थना करिए।
दूसरा उपाय, प्रतिदिन स्नान करके भगवान सूर्य को जल दें, इससे आत्मबल बढ़ेगा। डिसीजन जो आपके गलत हो रहे हैं वो गलत नहीं होंगे, सही होने लगेंगे। सही डिसीजन मेकिंग में बहुत मदद मिलती है यदि आप प्रतिदिन भगवान सूर्य को जल देते हैं। तीसरा उपाय, हर बुधवार के दिन गणेश मंदिर जरूर जाएं, गणेश जी की पूजा करें, आरती करें, नारियल अर्पित करें और गणेश जी को प्रणाम करके उनसे निवेदन करिए कि आपके बिजनेस में लाभ होने लगे। ये उपाय करना शुरू करिए, बहुत जल्दी स्थिति बदलना शुरू हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात धनु राशि की। धनु राशि वालों का मन खुश रहेगा, अपनी बात पर अड़े रहना उचित नहीं होगा। यात्रा से लाभ का योग बन रहा है। शत्रुओं से सावधान रहें। शुभ रंग बादामी। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। मकर राशि, कहीं दूर से शुभ समाचार मिलेगा। किसी से झगड़ा हो सकता है, सावधान रहें। दोस्तों के चक्कर में अपना वक्त ना बर्बाद करें। सरकारी अधिकारियों की मदद से काम बनेंगे। शुभ रंग नीला। उपाय, ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करें। कुंभ राशि, उन्नति के रास्ते आपके लिए खुलेंगे। परिवार से सहयोग मिलेगा। पढ़ाई लिखाई में रुचि बढ़ेगी। रिश्तेदार अचानक धोखा दे सकते हैं। शुभ रंग क्रीम। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। मीन राशि, करियर में सुधार होगा। पैसे की कमी नहीं रहेगी। किसी काम में देरी ना करें, नुकसान हो सकता है। संतान की सेहत को लेकर चिंता रहेगी। शुभ रंग केसरिया। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। अब आज के उपाय में आपको हम बताएंगे शनि के कुप्रभाव से बचने के लिए क्या उपाय करें। हमने आपसे कहा था कि अगर आपकी कुंडली में शनि नीच के हैं, कमजोर हैं, या शनि सूर्य के साथ बैठे हुए हैं, या शनि की वजह से आपकी जीवन में हलचल है, परेशानी है, शनि की वजह से किसी भी प्रकार का कष्ट है, तो ये जो उपाय बताने जा रहे हैं ये उपाय करिएगा। शनि के हर तरह के कुप्रभाव से, हर तरह के शनि के नेगेटिव प्रभाव से बचने में आपको मदद मिलेगी। उपाय नोट करिए। हनुमान जी की प्रतिदिन पूजा करें।
गरीब और कमजोर लोगों की मदद करें, गलत काम करके धन ना कमाएं। इस बात का बहुत ख्याल रखिएगा, शनि उन्हीं लोगों को परेशान करता है जो गलत काम करके धन कमाते हैं। तो इसलिए अगर शनि के प्रकोप से बचना है, शनि जीवन में कष्ट ना लाए, शनि जीवन में उथल-पुथल ना मचाए, तो आप गलत काम से धन ना कमाएं। और क्या उपाय करें? शनिवार के दिन गरीबों को भोजन दान करें। ये जो उपाय आपको बताए हैं इनको कहीं नोट कर लीजिए और ध्यान रखिएगा, ये उपाय करते रहिएगा। किसी भी तरह से अगर शनि की वजह से परेशानी है, साढ़े साती चल रही है, शनि की ढैया है या कोई भी परेशानी है शनि की वजह से यदि है, तो ये उपाय करेंगे, शनि जो है आपको परेशान नहीं करेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपके तारे आपका दिन बनाएंगे, जीवन में खुशियां लाएंगे। नमस्कार।